नमस्कार साथियों, आप सबका पुनः स्वागत है shraddha ASTRO-JYOTISH में। आज हम लोग कवर करने वाले हैं तुला लग्न की kundli में यदि शनि एकादश भाव में बैठे हैं तो क्या फल है। हम ये भी कह सकते हैं तुला लग्न की kundli में सिंह राशि का शनि किस प्रकार का फल देता है। तो आइए शुरुआत करते हैं आज की क्लास का। लग्न या प्रथम भाव से गिनते हैं अगर हम एंटी क्लॉकवाइज तो यह आता है एकादश या ग्यारहवां भाव। ग्यारहवां भाव क्या बताता है? ग्यारहवां भाव बात करता है हमारे जीवन के ओवरऑल इच्छाओं की, इच्छा पूर्ति की। कोई इच्छा हमने, कोई विश हमने ली है वो पूरी होगी कि नहीं होगी, ग्यारहवें भाव की मजबूती से देखा जाता है। ग्यारहवां भाव आजकल के समय में सबसे महत्वपूर्ण भाव है, क्योंकि किसी भी व्यक्ति के मन में यही एक प्रश्न है कि मुझे इनकम होगी कि नहीं होगी, मेरी इनकम कैसी रहेगी। भाई कई लोग तो ये भी नहीं कहते भाई जॉब कैसी रहेगी, कई लोगों की जॉब अच्छी रहती है, कर मैंने काम में लगे रहते हैं, बट उनको एक टाइमली इनकम नहीं होती तो उस जॉब का या उस कर्म का कुछ फ़ायदा नहीं है। तो सीधी बात क्या भाई मुझे मंथली इनकम होगी कि नहीं होगी। तो वो इनकम हम कहाँ से देखते हैं? ग्यारह भाव की मजबूती से देखते हैं। और ग्यारहवां भाव हमारे बड़े भाई बड़ी बहनों के साथ संबंध, तो कहीं ना कहीं आप समझ रहे हैं, अगर आपके फैमिली में आपके बड़े भाई बहन हैं उनसे बनाकर रखना आपके इनकम सोर्सेज को बढ़ावा देता है। और नहीं अगर आपके रियल ब्रदर एंड सिस्टर्स, तो आप आपके परिवार में, चाचा ताऊ के परिवार में जो भी बड़े भाई बड़ी बहन हैं उनसे संवाद करें, बातचीत करें, उनसे कोई ना कोई गिफ्ट दें उनको, बात जितना उनसे लगाव रखेंगे उतना ही आपका ग्यारहवां भाव मजबूत हो जाएगा। ग्यारहवां भाव का सीधा संबंध आप अपने फ्रेंड्स को टेक केयर नहीं करते हैं या करते हैं, वहां से पता लगता है। याद रखिएगा, अगर अपने संबंधों में भाई बहनों के साथ साथ बड़े आ, मतलब मित्रों के साथ आप शुद्ध हैं, याद रखिएगा, या शुचिता का प्रयोग करना जरूरी है। अब जैसे कई मित्र होते हैं भाई अपने दोस्तों का बुरे कृत्य में साथ देते हैं, वो शुद्धता को नहीं दर्शाता है, क्योंकि बाद में चलकर वो डाकू डकैत बनेगा तो आप रिस्पॉन्सिबल होंगे। सही कर्मों में आप अपने मित्रों के साथ रहते हैं, लंबी दोस्ती निभाने में आप कामयाब होते हैं अगर, तो फिर कई लोग कहते हैं सर मेरा तो पूरा ही कुंडबा है, मेरा दोस्त है पूरे, बाद में पता लगा वो दोस्ती की टोली किस लिए है, वो मिलकर कहीं अपराध में लगे हुए हैं, वो दोस्ती नहीं कही जाती। क्योंकि जैसे ही आप अपराध से अपने आप को अलग करते हैं, वही साथी हो सकता है आपकी पिटाई करें। तो याद रखिएगा, उस टोली की बात नहीं कर रहा हूं, एक जो निस्वार्थ भावना से होने वाली दोस्ती है, अगर आपके ऐसे दो तीन चार, मैं कह रहा हूं एक भी अगर ऐसा मित्र, ग्यारहवां एक्टिव, एक्टिव हो जाएगा आपका, अपने आप बली हो जाएगा। क्लियर हो गया? मेरी बात को समझिए। लोग कहते हैं कि सर क्या प्रयोग करके हम अपने भाग्य को बदल सकते हैं क्या? अरे जो आपकी दृष्टि है ना, जिस दृष्टि से आप संसार को देखते हैं, बस वो दृष्टि बदल जाए तो अपने आप ही आपके जीवन में गेन आना शुरू हो जाएगा। kundli अभी भी वही है और आप शायद भूल रहे हैं कि जीवन में दशा अंतरदशा में आपका कोई कंट्रोल नहीं है। इनफैक्ट मैं कह सकते हैं फिफ्टी परसेंट ज़्यादा लोगों को तो पता ही भी नहीं है, फिफ्टी से इनफैक्ट ज़्यादा ही होगा, सेवेंटी एटी परसेंट लोगों को पता ही नहीं कि किस प्लैनेट की दशा, महादशा, अंतरदशा चलने वाली है। kundli से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वो पार्ट है कि वो सपोर्टिव टाइम जो प्लैनेट देने वाला है वो आएगा ही आएगा ही नहीं, तो उसका उपभोग कर पा रहे, ये भी तो आपके अच्छे कर्म हैं, अच्छे भाग्य हैं। तो ये बात निश्चित है कि अगर आपके जीवन में कोई चीज़ तय है, मिलेगी, लेकिन अभी नहीं मिल रही, अभी मैं तड़प रहा हूं, क्योंकि वो आपको पहले रियलाइज कराएगी कि आपने क्या-क्या गलतियां की हैं, और जब आप उसके लिए तैयार हो जाएंगे तो वही भाव आपको फल देना शुरू कर देगा। तो उसको क्या कहें, kundli थोड़ी बदली है भाई, इसके स्वामी ने आपको तब अपनी दशा में फल देना शुरू कर, लेकिन ये फल भी तब दे रहा है जब आपने अपने आप को प्रिपेयर किया है। उतने उतने ज़्यादा हाई लेवल के फल देना शुरू कर देगा जितना आप कल्पना नहीं कर सकते हैं। तो दोनों बातें सही हैं। देखिए, अगर आप बहुत ऊंची दृष्टि ले लेते हैं तो जो जन्म लिया जिसने उसका भाग्य तय हो चुका है, बदला नहीं जा सकता है। लेकिन ये भी ये भी तो लिखा हुआ था कि आप किसी एस्ट्रोलॉजर से कंसल्ट करेंगे और अपने भाग्य के बारे में विचार करके कड़ी मेहनत करेंगे। कोई भी एस्ट्रोलॉजर आपको शायद ये नहीं कहता होगा कि भाई कर्म ना करो, सभी कहते हैं इनफैक्ट कर्म को ज़्यादा फाइन कर लो, बढ़िया फाइन ट्यून दो उसको, तो अपने आप ही वो जो लग रहा है आपको समय मेरा खराब चल रहा है, अपने आप ही वो अच्छा लगने लग जाएगा। किसी को हो सकता है शमशान भूमि में जाना बिल्कुल पसंद ना हो, प्रोफेशन उसको कोई ऐसा मिल गया हो, कोई सरकारी नौकरी शमशान भूमि की टेक केयर करने वाला मिल गया, कुछ ऐसा सरकारी कोई ऐसा, उसको इससे भय लगता था। लेकिन किसी अच्छे एस्ट्रोलॉजर या एक अच्छे दर्शन शास्त्र के जानकार के पास गया, उसने बात बताई भाई ये तो सबसे किसी ने कोई तपस्या की हो तब उसको वहां नसीब होता है रहना। तो हम सबका जीवन में जो एग्जामिनेशन है, पेपर है, एग्जाम है, वो क्या है? मृत्यु। मृत्यु हमेशा वैराग्य लाती है। मतलब आपको कभी-कभी जीवन में वैराग्य लाना, आपको लग रहा है मैं सांसारिक सुख सुविधाओं में ज़्यादा अटैच हो गया हूँ, किसी की मृत्यु के उसमें आप चले जाइए, अंत्येष्टि में चले जाइए, अपने आप वैराग्य आ जाता है। वहाँ भगवान शंकर सदैव रहते हैं, उनका जो ऑरा है शमशान का। अब आप इस चीज़ को नेगेटिवली ले रहे हैं, तो किसी व्यक्ति ने आपको ये बता दिया, अगर हो सकता है आप इस चीज़ को फिर आनंद लें, कहते हैं यार बड़े कर्म है, मैंने पुण्य किए हैं, मुझे सैलरी मिलती है यहाँ रहने की, मैं अपने ध्यान को ईश्वर के, अपने मेरे अनुभवों को ईश्वर के साथ बांट सकता हूँ। जो डेली यहाँ लोग आते हैं, जो शव को लेकर यहाँ आते हैं, जैसे कई वाराणसी जैसे शहरों में सरकार की तरफ से कुछ पद नियुक्त किए गए हैं घाटों में, जैसे मणिकर्णिका घाट और कई घाट हैं, उन घाटों में उनकी टेक केयर करने के लिए हो सकता है किसी के मन में कोई ऐसा विचार चलता हो, लेकिन जैसे ही कोई धर्म को जब जानने लग जाता है, वो समझ जाता है कि यहाँ जीवन में आए किस लिए, हमारा एग्जामिनेशन तो मृत्यु ही है ना, तो मृत्यु का भय खत्म हो जाएगा, और जब मृत्यु का भय नहीं, हम निर्भय हो जाएंगे, तो मोक्षा तो तय है। ऐसा देख रहे हैं, वो प्रोफेशन नहीं बदला उसने, दृष्टि बदल ली। ये कर सकता है एक अच्छी कंसल्टेंसी, ये कर सकती है। तो आपको अच्छे लोगों से संपर्क करना चाहिए। तो शनि अभी ग्यारहवें भाव में बैठे हैं। हम प्रथम दृष्टा ये समझ रहे हैं कि सिंह राशि जो शनि को भी प्रिय नहीं है और इसका लॉर्ड भी शनि को प्रिय नहीं है। दूसरी बात, सूर्य शनि को प्रिय है, मतलब सूर्य शनि का खराब नहीं करता है क्योंकि सूर्य तो उनके पिता हैं, लेकिन शनि को पिता से बड़ा वो है, ढिशुम ढिशुम है कि भाई इन्होंने मेरी माता के साथ ठीक नहीं किया, मतलब इनकी जो दूसरी माता थी, ऐसा अपने ग्रहों की कथा में पढ़ा होगा, तो वो उनके मन में विचार रहता है शनि के मन में। तो हम अगर उस चीज़ से बचना चाहते तो हम एक योग की तलाश करेंगे कि क्या सूर्य इनकी राशि में बैठे हुए हैं क्या। अगर सूर्य इनकी राशि में बैठ जाते हैं, डायरेक्टली इनडायरेक्टली शनि के साथ इन्वॉल्व, या साथ में बैठ जाएं, साथ में इसलिए नहीं कह रहा हूं बैठना क्योंकि फिर शनि अपने आप को थोड़ा सा दबा हुआ मानते हैं, पीड़ित मानते हैं कि यार इनके घर में बैठ, थोड़ा सैड मूड में बैठना पड़ेगा। अगर इनकी राशि में बैठते तो ये क्या है, एक प्रकार की वो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है, फिर मैं आपके घर का बुरा नहीं करूंगा, आप भी मेरे घर का बुरा मत करना, ठीक है सर। तो ये जब इस प्रकार के कोई एनिमी आ रहे हैं तो ज़्यादा एक साथ मिलकर बैठना, dhan yog तो तभी भी एक्टिव हो जाएगा। ध्यान रखिएगा dhan yog बनेगा क्योंकि सूर्य ग्यारहवें भाव का स्वामी है और शनि पंचम भाव का स्वामी है। तो अगर ये दोनों लॉर्ड एक दूसरों के हाउसेस को एक्सचेंज कर लें, दृष्टि डाल लें, तो ये dhan yog बन जाएगा। और अगर यहाँ बैठकर सूर्य dhan yog बनाता तो बहुत पावरफुल होगा, क्योंकि वो दृष्टि भी डाल रहा है, हाउस भी एक्सचेंज कर रहा है। सूर्य अपने भाव में दृष्टि डाल रहा है, शनि अपने भाव में दृष्टि डाल रहे हैं, तो ये एक पावरफुल dhan yog हो जाएगा। आपके एजुकेशन सर्टिफिकेशन का पूरा पूरा फायदा आप इनकम में ले पाएंगे और इनकम सोर्सेज से आप एजुकेशन चैरिटी भी करेंगे, दूसरों की पढ़ाई में भी काफ़ी मदद करेंगे, अपनी संतानों की पढ़ाई में भी अच्छा इन्वेस्ट करेंगे। ऐसे लोग इनफैक्ट अपने संतानों के साथ साथ एक चैरिटी करते हैं दूसरों के एजुकेशन के लिए, अगर इस प्रकार के कोई dhan yog यहाँ से बनते हैं तो।
क्लियर हो गया? क्योंकि शनि के संबंध चार और पांच दोनों के साथ बन रहा है, तो चतुर्थ भाव क्या बताता है? चतुर्थ भाव लर्निंग एबिलिटी, ये चीज का भरपूर फायदा आपको मिलेगा आपके दोस्तों की मदद से। अगर ये राजयोग या सॉरी dhan yog एक्टिवेट करवा देता है तो फिर आपके कम मित्र भी आपका इस काम में भरपूर फायदा साथ देंगे। आपका मित्र कम होंगे लेकिन आपका साथ देंगे। राजयोग या सॉरी dhan yog के कारण वो मित्र कम होंगे लेकिन विश्वास पात्र होंगे। क्लियर हो गया? तो ये 11th house के मामले में हम ये देखते हैं प्रायः सभी प्लैनेट यहाँ पर इच्छा पूर्ति में कोई कसर नहीं छोड़ते हैं, तो आपके जो मटेरियल गेन्स हैं उनको बढ़ाएगा। वाहन, भवन, इसी प्रकार से पंचम भाव से संबंधित विषय के आपके डिग्री सर्टिफिकेशन का टाइमली कंप्लीट होना, ये बात बताता है। क्लियर? और लेकिन फिर भी क्योंकि सूर्य और शनि में तनातनी है, अगर ये dhan yog एक्टिव नहीं होता है तो फिर बड़ों के साथ, बड़े भाई बहनों के साथ थोड़ी तनातनी रहती है। क्लियर? अगर बना देता है dhan yog तो क्योंकि सुख इतना ज़्यादा हो जाता है तो उस दुख का कोई खास मतलब नहीं रह जाता है। फिर भाई बहन भी आपको लगता है कि यार बेशक से बड़े भाई बहन आपके सोचते हैं कि यार ठीक है हमारे कुछ विचार नहीं मैच करते, बट इसके अच्छे गुण इतने ज़्यादा हैं, तो वो एक बड़ा dhan yog या राजयोग एक्टिव होने से होता है, जिसकी अभी हमें इंतज़ार में है उसके। बिकॉज अभी तो हम भृगु सरल पद्धति के अनुसार एक प्लैनेट के बारे में जितना ज़्यादा स्टडी कर सकते हैं उतना एक्सप्लोर कर रहे हैं, और जब इसमें हम पारंगत हो जाएंगे तो हम दूसरे प्लैनेट को भी इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। ठीक हो गया। यहां से गिनते हैं सात आठ। माँ के हेल्थ, माँ की उम्र जानने हो तो यहाँ से जानते हैं। चलो, हालांकि माँ को शनि के अंतर्दशा महादशा में कष्ट हो सकते हैं क्योंकि ये सूर्य की राशि में शनि बैठा हुआ है। क्लियर? अगर सूर्य मजबूत नहीं है तो माँ की आयु में भी संकट आ सकता है। माँ से अष्टम, यहां से गिनते हैं संतान पक्ष, आपकी एजुकेशन, तो ये इससे सातवें पर। तो जो हालांकि इस पर बहुत ज़्यादा विचार करने की अभी ज़रूरत नहीं है, बट फिर भी आपकी संतानों का जो मैरिड लाइफ है वो यहाँ से नज़र आती है। सूर्य और शनि अगर dhan yog में इन्वॉल्व है तो परेशानी की कोई ज़रूरत नहीं है। अदरवाइज आपको विचारणीय विषय है कि उनका विवाह से पहले अच्छे से पुष्टि करें, उसके बाद ही विवाह करें, क्योंकि ये सूर्य की राशि में शनि बैठे। शनि की दृष्टि देख लेते हैं, एक दो तीन। उच्च की दृष्टि से शनि आपके मन मस्तिष्क को बड़ा ज़्यादा आनंदित कर रहे हैं, आपके शरीर को, फिजिकल बॉडी को, ब्रेन को।
शरीर को तंदुरुस्त करेंगे, ब्रेन को बड़ा निर्दोष रखेंगे। तीन, सातवीं दृष्टि हमने डिस्कस कर ली, फिर सात आठ नौ दस शनि का ये अच्छा हाउस है, आयु आपकी आयु को बढ़ाएंगे यहाँ शनि बैठकर। Directly indirectly your mother is responsible for all these things, because हमारे लिए जीवन में सबसे पावरफुल लॉर्ड है माँ। चतुर्भाव इसलिए बहुत पावरफुल कहा जाता है। तो जब शनि जैसे योग कारक ग्रह का संबंध माँ से बनता है तो माँ के साथ बनाए रखना, माँ का आशीर्वाद लेना बहुत ज़रूरी है। क्लियर हो गया? शनि आपकी उम्र बढ़ाने में रिस्पॉन्सिबल हैं। शनि आपकी यहाँ पर ससुराल पक्ष से कोई ना कोई मटेरियल गेन बढ़ाने वाले हैं। अकल्ट साधना में अच्छा इंटरेस्ट होगा और वो इंटरेस्ट फलीभूत भी होगा अगर शुक्र मजबूत है तो। तो ग्यारहवां भाव के पास एक नेचुरल एडवांटेज होता है लगभग सभी ग्रहों को अपने हिसाब से ढालने का, और मटेरियल गेन से संबंधित विषय को तो बिल्कुल बखूबी अच्छे से टैकल करता है। ठीक है, बड़े भाई बड़ी बहन या मित्रों से कई बार तनातनी हो भी जाती है, लेकिन जो भी आपकी इच्छा पूर्ति है उसमें ग्यारहवां भाव कसर नहीं छोड़ता है। तो कुल मिला के यहाँ भी हमें अच्छे फल देखने को मिले। क्लास आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय श्री भगु पराशरा, जय श्री शुक्राचार्य, नमस्कार।